अब निर्वाचेत मेर डॉक्टर शेलियो बिरोय प्रेस कॉंफरेंस कर रही हैं आईए पहले हुने सुनते हैं इनके अंदर मेर और डिप्टी मेर का चुनाओ लड़ने की छमता भी पूरी तरह से खतम हो गई आपको ध्यान होगा कि पिछले कई हफ्तों से हम कह सकते हैं सरंडर सप्ताष चल रहा है पीठा सीन अधिकारी की निउक्ती के उपर किस तरह से आज के दो महीने पहले भारती जनता पार्टी ने सम्विधान को ताक पे रखा सारे नियमों को ताक पे रखा और पूरी तरह से एक गुंडा गर्दी कर रहे हैं लेकिन इस बार जब अरविंद केजरिवाल जी ने मुकेश गोयल जी का नाम पीठा सीन अधिकारी के नाम पर भेजा तो वहाँ पर भी भारती जनता पार्टी और एल जी साहब ने सरेंडर कर दिया और इनका नाम एप्रूब कर दिया आज सदन में भारती जनता पार्टी के दोनों कैंडिडेट मेयर और डिप्टी मेयर के कैंडिडेट ने और पूरी की पूरी भारती जनता पार्टी ने आज सदन में सरेंडर कर दिया और उन्होंने सैली ओबराय जी जो हमारे मेयर पद की उमिद्वार थी और आले बहुंबद इकबाल जी जो हमारे डिप्टी मेयर पद के उमिद्वार थे ये कम्प्लीट एक तरीके से वाक उबर दिया और ये जीत गए साथियों कई सारी चीजें आपको जानना बड़ा जरूरी है इस बार जब मेयर और डिप्टी मेयर क्या चुना हुआ तो भारती जनता पार्टी ने अठारे तारिक को नॉमिनेशन किया और नॉमिनेशन के समय इन्हों ने कहा कि भारती जनता पार्टी का मेयर बनेगा भारती जनता पार्टी का डिप्टी मेयर बनेगा इन्होंने हमारे सभी पार्षदों के उपर जोर, जबर्जस्ती, प्रलोभन, सब कुछ कोशिश किया दद्दस करोण रुपए का उफर किया कि किसी तरह से तूट जाएं, किसी तरह से ये बिक जाएं सबसे दुर्भागिपूड बात ये है, सायद दिल्ली की इतिहास में पहली बार मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये कह रहा हूँ, हमारे पार्षदों को तोड़ने के लिए दिल्ली पुलिस का सहारा लिया दिल्ली पुलिस के कई सारे डी सीपी और एसीपी को लगाया गया, कि हमारे पार्षदों को तोड़ा जाए, उनको बड़ा क्लियर तरीके से कहा गया, कि दस करोड़ रुपए ले अम इस सासे तेरी मिटिंग कराएंगे, और आम आदमी पार्टी छोड़ दो, ये पूरी में जिम्मेदारी के साथ ही आपको बात कह रहा हूँ, जो कि मुझे लगता है लोकतंतर में इस से ज़ादा गिरी होई हरकत कोई नहीं कर सकता, जब दिल्ली पुलिस का सहारा लेकर भी हमारे पार्षदों को तोड़ने की कोशिश की गई, आज जब ये लोग उसमें आए, तो इनको पता था कि इनके पास नंबर नहीं है, और साथ संभावना ये भी थी कि भारती जनता पार्टी के कई सारे ऐसे पारषद जो लोकतंतर में भरोसा रखते हैं, जो इस तरह की गुंडागर्दी के खिलाब थे हो सकता था कि वो भी आज आमादी पार्टी ने आमादी पार्टी के सामने कंप्लीट सरेंडर कर दिया, ये आमादी पार्टी की जीत है, आमादी पार्टी के एक एक कारिकरता की जीत है, एक एक पारषद की जीत है, और सबसे जादा आमादी पार्टी के निता अरविंद केजरिवाल जी की जीत है, उनके ज सैली उब्राएं जी जो की मेर चुनी गई है इनका धेर सारी इनको सुबकामनाय दूँगा पार्टी की तरब से सभी पार्शुतों की तरब से हमारे एक एक कारेकरता की तरब से हमारे आले जी है इनका भी मैं धेर सारा धन्यवाद करूँगा बधाई दूँगा एक एक कारकरता से एक एक पारशत के माद्यम से और एक ही चीज कहना चाहूँगा कि आम आदमी पार्टी करोणों लोगों की उमीद से निकल के पार्टी बनके आई है आज एक कारकरता के रूप में आपको य इस चीज को पूरी तरह से फॉलो करें मुकेश गोयल जी को मैं बधाई दूँगा आने पिठासी नदिकारी के रूप में भी भूमिका मिली इनको उपर भी बड़ी जिम्मेदारी है मुनिस्पल काउंसल दिल्ली का चलाने की बड़ी उमीद से लोगों ने वोट दिया है क कि साफ सफाई होंगी उनके पार्क ठीक होंगे तीनों कूडे के पहाड साफ होंगे मैं अपने दोनों साथियों को अपने तीनों साथियों को धेर सारी शुपकामनाई दूँगा और बधाई दूँगा और मैं एक के कारिकरता को भी बधाई दूँगा कि उन्होंने भारत जनता पार्टी को ऐसा मजबूर कर दिया कि आज के चुनाव में वो कम्प्लीट सरेंडर कर दे मूदी जी की भाजबा ने केजरिवाल जी की आमादी पार्टी के सामने कम्प्लीट सरेंडर कर दिया मैं हमारी नौ निर्वाचित मेयर सैली उबराय जी से कहूंगा कि वो दो श सबी साथियों को मेरा नमस्कार सबसे पहले मैं मानिने मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहूंगी कि दुबारा से उन्होंने मुझे आज मेर कांडिडेट नॉमिनेट किया था और साथी समस्त पार्षद जितने भी विधायक हैं नॉमिनेटिड विधायक साथ में जितने भी सांसद दिल्ली की जन्ता सबका धन्यवाद करना चाहूंगी और सबका बहुत-बहुत अभार व्यक करना चाहूंगी कि आज एक बार फिर से मुझे महापौर बनने का मौका दिया दिल्ली की जनता ने जो सपने देखे हैं, जो दिल्ली की जनता को हमने उमीदे दिखाई हैं उन सब को पूरा करने के लिए ये जिम्मेदारी आज दुबारा से मिली है और साथ ही मैं आप सब को आश्वासन देती हूं, दिल्ली की जनता को आश्वासन देती हूं माननी मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी को आश्वासन देती हूँ कि जो जिम्मेदारी आज फिर से दुबारा मिली है और जैसे अभी तक इमानदारी से और साफ नियत से मैं नगन निगम के कामों को करती रहूंगी साथी जो सपने हैं दिल्ली की जनता के अच्छे स्कूल के अच्छे हस्पताल के अच्छी सडकों के अच्छे पार्क के करमचारियों के जो भी मुद्दे हैं उनकी तनकुहा को लेकर उनको रेगुलराइज करने को लेकर उन सब मुद्दों पर हम इमानदारी से मानिने मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी की जो विजिन है उस पर हम पूरी निष्टा से और इमानदारी से हम सब मिलकर करेंगे नारनीती से उपर उठकर निश्पक्स तरीके से मैं आपको ये भी आश्वासन देती हूं कि सधन को चलाएंगे सविधानिक रूप से हम सदन को चलाएंगे और एक बार फिर से बहुत बहुत आप सब का आवार अले जी दिली की सबसे पहले दिली की जनता का मानिय मुख्यमंत्री देश के लोकपिरिय मुख्यमंत्री मानिय अर्विन केजरिवाल जी का जिनोंने दुबारा से मुझे और शेहली जी पर एक विश्वास जताया और हमें एक दिली की कॉर्परेशन के लिए एक उम्मीद की किरन समझा और मैं आपके महद्यम से साथी हूँ दिली की जनता को ये विश्वास दिलाते हैं कि जो माने मुख्यमंत्री जी ने दस गारंटीज जो वो गारंटीज हैं जो दिली की दस जनता के खुआब हैं उन सपनों को सच करना हमारे कंदों पे आने वाले एक साल के लिए ये जिम्मेदारी हम दोनों के माने मुख्यमंत्री जी ने हमें दी है जैसे दिल्ली सरकार आज पूरी दुनिया के अंदर दिल्ली सरकार के स्कूल्स दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल्स पूरे दुनिया के अंदर सरहनिय के जाते हैं ऐसे ही अब नगर निगम को भी बहुत जरुवत है, क्योंकि आप सब भी दिल्ली वाले हैं, आप भी जानते हैं कि कॉर्परेशन पिछले कितने वक्त से परेशानी के अंदर रही है, मगर मैं आपके माध्यम से, और माने अर्विन केजरिवाल जी के नेततुके में, आपको उनकी लीडर्शिप में पूरा विश्वास दिलाता हूँ, कि दिल्ली की जनता ने सपने देखे, जो उन्होंने खुआप देखे, अब उनको पूरा करना हमारी एक एहम जिम्मेदारी है, अब दिल्ली की जनता से मैं ये कहना चाहता हूँ, कि आप तमाम लोग परेशान नहों कि कॉर्परेशन के अंदर अर्विन केजरिवाल जी की भी सरकार है, आम इंसान की सरकार है, दिल्ली के धाई करोड जनता की सरकार है, अब उनके इस कॉर्परेशन में इनके दर्वाज आम जंता के दर्वाजे हमेशा हमेशा खुले रहेंगे शरीव एक आम सेवक बनकर आम जन्ता का नागरीक बनकर यह मेर और पोस्ट हैं लटनेगे लहहां कि यह द्गी मफ्राशनuse को स目前 के आंदर उन चल रहे हैं, मैं इनका धन्यवाद करूँगा, अपने तमाम हमारी सीनियर लीडर्शिप का धन्यवाद करूँगा, संजे सिंग साहब का, माने राजे सबा सांसस का, कि जिनकी मागदेशन में हम नगन निगम को पूरा समझते हैं, मैं हमारे जो नेता सदन है, मुकेश गोयल जो बड़े हैं, जिनसे कई साल से मैं साथ रहकर इनके साथ समझ रहूं, तो इसके साथ साथ और आप सब का, हमारे मीडिया के सातियों का, कि हमारी बातों को दिल्ली की जंता के बीच में आपके माध्यम से हम पहुशते हैं, मैं आपका भी दिल की घहराईयों से को भी सुना, अब आप मुकेश घुयल को सुने और आज सदन के अंदर जिस परकार से भारते जंता पार्टी को, अपने कैंडिडेटों को नाम वापिस दिल्वाना पड़ा, उनकी उनकी मजबूरी थी, क्योंकि उन्हें पता था कि हमारी पार्टी के ही बहुत से पार्शद इदर उदर हो रहे हैं, जिसकी वज़ा से उन्होंने नमांकन पत्र वापिस लिया, लेकिन फिर भी हम उसका स्वागत करते हैं, और साथी साथ आशा करते हैं, कि आगे भी भारते जंता पार्टी के लोग, उनके पार्शद, दिल्ली की जंता की समस्याओं को समझते हुए, हम सब लोग दिल्ली की समस्याओं को सुल जाने के लिए यहाँ पर आए हैं, और भारते जंता पार्टी के पार्शदों का भी फर्ज बनता है, कि वो राजनिती ना खेलें, वो दिल्ली की जंता की समस्याओं को दूर करने के लिए साथ दें, तो निश्चित तोर पर दिल्ली के समस्टे में जिस परकार से मापूर के पद पर रहकर काम किया है वो बहुत काबले तारीफ है इसी परकार से आले मुहमद जी ने भी जो पिछले लगबग 10-12 वर्शों से मेरे साथ है उन्होंने भी बहुत अच्छा का रहे किया है और इसक ज्मार्वद darshani हमें मिलता 24 गंटे आमारे बीछ में रहते हैं हमारे दिल्ली के परभारी भाई दुर्गेश पाठच जी जो 24 गंटे प्रफ दिल्ली की समस्याओं के लिए दिल्ली नंग्यदय की समस्याओं के लिए बारे पाल शब्ष दोब की और दिल्ली की जनता समाधन करेगी और दिली को एक साथ सुत्रा और स्वच परशाशन देने का पूरा पूरा जो हमारा वायदा है वह वायदे को निवायगी और दिली की जनता को ईनकी समस्छयां से समाधन मिलेगा एम पुने अपने पढ़ने प्रदेश नह vienen व Be उर आप सभी परकार से आप हमारा पक्ष रखते हैं उसे आप लोगों की ताकष से भी हमें ताकष मिलती है और यह लड़ाई जो आज हमने जीती है यह आप लोगों के सहों के दम पर जीती है धन्यवाद कोई प्रश्ण है उसका हम एक कंप्लेन बना के देंगे भी दिल्ली पुलिस के अधिकारियों को कि जो जो अधिकारी इस पूरे कारवाई में इंवाल्व रहे हैं उनका नाम ले सकते हैं पब्लिकली लेकिन नाम लेना ठीक नहीं होगा क्योंकि एक बहुत बड़ा इंसिट्यूशन है उसकी क्रेडिबिल्टी भी दाओं पर लगती है लेकिन इसके उपर हम एक प्रॉपर सिकायत करेंगे हम प्रॉपर सिकायत करेंगे उस पर अपनी सारी बात रखेंगे तो इस बार नहीं जुटा ना वह खुदी मान रही है जो मैंने कहा रहे हैं कि जिस तरह से वह तोड़ने की कोशिश कर रहे थे वह तूटा नहीं मामला इसलिए विड्रॉप कर ले गए तो उन्होंने एक तरीके से जो मैं कह रहा हूं उसको एक तरीके से माल लिया आपकी बात्चीत में और कोई प्रेश्ट अब जानते हैं उसकी बिल्कुल एक अपने बार इंचीडी के लॉयर्स ने इंचीडी की हिप में ही मतलब अपना स्टांस लिया और ट्रेडर्स ने भी उसके काफी निराश एक्स दिए दूसरा बात की सालरे टाइम भी मिलेगा करम जान मैंने उस दिन भी कहा था कि बजट जो आया है उसका थोड़ा सा समय लगता है क्योंकि 28 तारीक को फिर से बजट आएगा उसको बजट एक तरीके से जो प्रोसेस होता है एप्रूब होने के बाद वो सारा एकाउंट में आ जाएगा तो एक तरीके से बजट तो उस दिन पे हमने कमिशनर को भी लेखा है और यह कहा है कि इसको फालो किया जाए और जो नेक्स्ट एरिंग है अगर उसमें फालो नहीं किया गए तो अधिकारियों के खिलाफ सकते सकत करवाई करेंगे सर्फ कुछ प्रोजेक्स ऐसे हैं जो जन्मिली स्टेंडिंग कमिटी से पास हैं जैसे आपका रेकुलराइज यह जो आपका कॉर्टेक्शल स्काफ वाला सब्सक्राइब था वो एक महीनी या दू महीनी के लिए उपपाया है लंबा इसमें भी कर पाए कि तो मेरा ख्याल है नहीं हम हाउस में लाके उसको एप्रूब कर सकते हैं अब हम तीन तक वेट करेंगे अभी सैंडिंग कमेटी की जो हेरिंग एक बार आ जाए दुबारा से उसके बाद विंसी नहीं तो तीन तारिक को जब तक मामला कोट के अंदर है तब तक कोई भी डिसीज ठीजन नहीं ले सकता एक बार कोट का फैसला आजाएगा उसके बाद इसे लेंगे है अभी तो कॉर्ट मेरी है तो कोट किे ये होगा ना जब तक वो फैसला नहीं जो प्रवीजन हम डिसकर करेंगे जो हाउस में आ सकता है उसका आए हम कोट कर रहे दीजे कि उन्होंने कम्प्लीट सरेंडर कर दिया आप उनके दूसरी वाली बातचीत में मत करिए इस्टेंडिंग कमिटी का चुनाओ कौन नहीं होने दे रहा था यह आपको पता है मेर साब का बैलेट लेके कौन भाग रहा था यह आपको पता है मेर की कुर्सी पर चड़कर सैली अबराय के उपर हमला कौन कर रहा था यह आपको पता है बैलेट के अंदर पानी कौन डाल रहा था यह आपको पता है भारती जनता पार्टी वाले बैठ के ग्यान ना दें कि स्टेंडिंग कमिटी का चुनाव कौन नहीं होने दे रहा था आज भी आपके साथी पत्रकार नहीं बताया कि सिखाराय ने कहा कि जिस तरह से हम काम कर रहे हैं 2024 में हमारा मेयर होगा तो इन्होंने थोड़ा टाइम लाइन बढ़ाया है प्रोसेस नहीं खतम किया है यह नहीं कह रहे हैं कि हम लोगतंत में भरोसा करते हैं हमने 15 साल में दिल्ली को बरबाद कर दिया इसलिए अब हम MCD पे नहीं काम करेंगे आमादी पार्टी को मौका देंगे वो यह नहीं कह रहे हैं वो कहना है कि हमारा जो यह तोड़फोड का प्रोसेस है यह चलत दुर्गेश पाठा को आपने सुना साथी डॉक्टर शेलियो बिरॉय आले मुहमद और मुकेश गोयल को भी आपने सुना साफ तोर पर वो कह रहे हैं कि स्टेंडिंग कमिटी का जो बहाना भारती जनता पार्टी दे रही है कि क्यों हमने अपना नामांकर वापस लिया आप उस बहाने पर मत जाईए आप सिर्फ यह देखिये कि भारती जनता पार्टी ने सरेंडर कर दिया है बीजेपी को अपनी करार हार अपनी आखों के सामने दिख रही थी बीजेपी ने अपनी ओर से नए मेयर बनाने की टाइम लाइन को भी आगे बढ़ा दिया यानि कि बीजेपी ने चुनाव में हारने से बहतर ये समझा कि क्यों न हम अपना नाम बापस ले लें।